नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। सत्रहवां पार्ट है ये laxmikanth की किताब का, Fundamental Rights को यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। बहुत दिनों से लोगों के कमेंट्स आ रहे थे Fundamental Rights कब शुरू होंगे, फाइनली स्टार्ट है। और देखिए Fundamental Rights एक बहुत बड़ा चैप्टर है दोस्तों, बहुत सारी वीडियोस मुझे इस Fundamental Rights में बनानी पड़ेंगी, इसलिए मैं बहुत ज्यादा जल्दी करूंगा भी नहीं इस चैप्टर में। जितना ज्यादा घुस के मैं आपको इन चीजों को समझा पाऊं उतना ज्यादा समझाने की कोशिश करूंगा। ऐसी वीडियोस बनेंगी कि आपको कहीं पे किसी भी और चैनल पे इस टाइप की वीडियोस मिलेंगी नहीं। कुछ और लोग ये भी बोल रहे हैं सर कि आप किताब को बस समझा रहे हो, पूरी की पूरी किताब अगर आप स्क्रीन पे दिखा दोगे तो हमको आसानी होगी। देखिए दोस्तों, पूरी किताब मैं स्क्रीन पे नहीं दिखा सकता हूँ, प्रॉपर कॉपीराइट वायलेशन हो जाएगा, स्ट्राइक पड़ सकती है चैनल पे, तो कोई मतलब नहीं है। आ, इसीलिए मैं बार-बार हर वीडियो में बोलता हूँ कि sixth edition की एक किताब खरीद के आप अपने पास रख लें और मेरे साथ बैठ के पढ़ें। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दें और इसको शेयर कर दीजिए। Fundamental Rights की पहली वीडियो है ये। हमारे संविधान में Fundamental Rights कौन से पार्ट में है, तो part 3 of the Indian Constitution में है। कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 12 से 35 ऑफ द Indian Constitution. अगर यूएसए के संविधान को देखा जाए तो यूएसए के संविधान में जो बिल ऑफ राइट्स है ना दोस्तों, कुछ कुछ बिल ऑफ राइट्स की तरह है हमारे फंडामेंटल राइट। खास बात यह है दोस्तों कि यूएस के संविधान में जो Fundamental Rights हैं उससे कहीं ज्यादा एलेबरेट हैं हमारे संविधान के Fundamental Rights. इनफैक्ट यूएसए के बिल ऑफ राइट्स को छोड़ दीजिए, दुनिया भर के जो संविधान है उसमें जो Fundamental Rights दे रखे हैं उनसे बहुत ज्यादा डिटेल्ड और बहुत ज्यादा इलेबोरेट Fundamental Rights हमारे संविधान में पाए जाते हैं। अच्छा, एक और चीज है, हमारे संविधान में जो Fundamental Rights है दोस्तों, इसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है और उसको बोला जाता है मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया। इसीलिए बोला जाता है जो पार्ट 3 है हमारे संविधान का, part 3 of the Indian Constitution is described as Magna Carta of India. अब ये ध्यान रखिएगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आप अपने जीएस पेपर 1 के स्टैटिक में, स्टैटिक क्वेश्चंस में भी कोट कर सकते हो या किसी और GS paper 2, GS paper 3, GS paper 4 के आप आंसर्स में इन्हें कोट कर सकते हो कंटेक्स्ट के हिसाब से। तो ये जो मैग्ना कार्टा है हमारा part 3 of the Indian Constitution, सबसे पहले समझना पड़ेगा ये मैग्ना कार्टा का सीन क्या है। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा थर्टीन सेंचुरी इंग्लैंड में, अर्ली थर्टीन सेंचुरी इंग्लैंड में, 1215 के समय पे, 1215 के समय पे इंग्लैंड में एक राजा था किंग जॉन, ठीक है। और इस किंग जॉन के खिलाफ कुछ बैरन्स ने जंग सी छेड़ दी। जंग सी क्या छेड़ दी, मतलब शुरुआत में अपने राइट्स मांगे। था क्या, देखिए दोस्तों 1215 का टाइम है, आपको पता है उस समय पे लोगों के कोई राइट इस टाइप की चीजें हुआ नहीं करती थी। ये जो बैरन थे ना उस समय के, बी ए आर ओ एन, ये बैरन थे रिच लैंड ओनर्स, तो rich land owners of that time of England.
या फिर सोसाइटी के जो दूसरे अमीर वर्ग के लोग थे, अमीर क्लासेस के लोग थे, वो थे बैरन्स। अब क्या होने लगा कि जो राजा था किंग जॉन, वो इन बैरन्स पे बहुत उल्टे सीधे आप कह सकते हैं टैक्सेस इंपोज करता था। तो इस बात पे जो बैरन्स थे काफी नाराज हो गए। फिर राजा की जो इंटरफेरेंस थी वो चर्च में भी ज्यादा थी। तो बैरन्स ने सीधे सीधे राजा के अगेंस्ट में एक मोर्चा सा खोल दिया और इसके अगेंस्ट में राजा को लेके आना पड़ा मैग्ना कार्टा। इस मैग्ना कार्टा के तहत राजा ने बोला कि हम हम लोग चर्च के काम में ज्यादा इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, हम लोग इन बैरन से बहुत ज्यादा टैक्सेस नहीं मांगेंगे, इस तरीके की बातें होने लगी। लेकिन ये जो बैरन्स और राजा के बीच का बवाल था ये सॉल्व नहीं हो पाया। और फिर आप देखोगे 1215 से लेके 1217 के बीच में इंग्लैंड में होगा फर्स्ट बैरन वॉर। लेकिन ये उस समय की कहानी थी और पहली बार किसी देश में अगर किसी ग्रुप को राइट्स दिए गए तो वो 1215 में दिए गए मैग्ना कार्टा के द्वारा। ठीक है, इसीलिए इस मैग्ना कार्टा को इतना इंपॉर्टेंट माना जाता है। इसीलिए दुनिया भर में जब भी कहीं पर राइट्स पहली बार दिए जाते हैं उसको बोला जाता है मैग्ना कार्टा। ठीक है, 1215 में मैग्ना कार्टा हुए थे, उस समय किंग जॉन थे। बैरन्स के खिलाफ ये मैग्ना कार्टा दिए गए थे। बैरन्स को खुश करने के लिए मैग्ना कार्टा दिए गए थे, बैरन खुश नहीं हुए, यानी अमीर sections, rich sections of the English society खुश नहीं हुए, तो लड़ाई भी हुई। इसके लिए इसको फर्स्ट बैरन वॉर कहा जाता है। ठीक है, तो मैग्ना कार्टा के बारे में जो काम भर की चीजें बता दिया, इस ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है ना विकिपीडिया पढ़ने की जरूरत है। आप देखते हैं FUNDAMENTAL RIGHTS जो कि हमारे संविधान में है, कॉन्स्टिट्यूशन इन FUNDAMENTAL RIGHTS को गारंटी करता है। कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है इन FUNDAMENTAL RIGHTS के थ्रू कि भैया किसी भी इंडिविजुअल के अगेंस्ट किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, यानी सारे इंडिविजुअल्स इक्वल हैं, हर इंडिविजुअल की डिग्निटी को इंश्योर किया जाएगा, लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए और यूनिटी ऑफ द नेशन को ध्यान में रखते हुए। यानी FUNDAMENTAL RIGHTS एक इंडिविजुअल को इतनी आजादी नहीं देता है कि वो खड़े होकर ये बोलने लगे कि भैया मैं तो इस जगह को इंडिया के मैप से उखाड़ के अलग कर दूँगा। FUNDAMENTAL RIGHTS आपको दिए गए हैं, बट उस FUNDAMENTAL RIGHTS के अगेंस्ट भी प्रॉपर सेफगार्ड्स दिए गए हैं ताकि आप पब्लिक इंटरेस्ट को वायलेट ना कर सको, आप यूनिटी ऑफ द नेशन को खतरा ना पहुँचा सको। लेकिन अपने स्फीयर ऑफ एक्शन में आपको राइट्स दिए गए हैं और उस राइट्स के अगेंस्ट में authorities, state, executive authorities, legislative authorities, कोई भी लॉ मेकर आपको कुछ बोल नहीं सकता, जो आपके खुद के राइट्स हैं। ठीक है, कहने का मतलब ये हो गया कि ये जो FUNDAMENTAL RIGHTS हैं ये जस्टिसिएबल है। जस्टिसिएबल का मतलब है कि अगर आपके FUNDAMENTAL RIGHTS वायलेट होते हैं तो आप जाइए कोर्ट में और कोर्ट में जाके अपने लिए इंसाफ मांगिए। कहने का मतलब ये फंडामेंटल राइट एक चीज को इंश्योर करते हैं और वो चीज है आपकी पॉलिटिकल डेमोक्रेसी।
अब देखिए, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी के से पहले मैंने पिछले वीडियोस में सोशल डेमोक्रेसी की भी बात की है, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी की बात की है। तो देखिए, जो सोसाइटी के अलग-अलग सेक्शंस हैं, उन सेक्शंस के बीच में अगर कोई भेदभाव ना हो, सारे सेक्शंस के लोग एक समान माने जाए, उस चीज को बोला जाता है सोशल डेमोक्रेसी। सोशल डेमोक्रेसी को इंश्योर कराने के लिए हमारे संविधान में बहुत सारे ये क्या नाम से प्रावधान किए गए। तो भाई अनटचेबिलिटी को हटाया गया है, किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। जो लोअर कास्ट के लोग हैं जो बहुत ज्यादा पिछड़े हुए हैं, उनके लिए रिजर्वेशन का प्रावधान किया गया है। सोशल डेमोक्रेसी के मीन्स है। इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को कोशिश की गई है directive principles of state policy के थ्रू लाने के लिए। जो मेन काम FUNDAMENTAL RIGHTS करते हैं, हालाँकि FUNDAMENTAL RIGHTS में इकोनॉमिक और सोशल डेमोक्रेसी के लिए चीजें कही गई हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो कहा गया है वो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी के लिए कहा गया है दोस्तों। यानी कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को एक्टिवली बचाते हैं आपके FUNDAMENTAL RIGHTS। यानी किसी भी तरीके का authoritarian regime, despotic rule, totalitarian rule, exploitative rule हमारे देश में नहीं रहेगा। हमारे देश की लिबर-, लोगों की लिबर्टी सुरक्षित है। हमारे देश के लोगों की लिबर्टी पे स्टेट की कोई भी अथॉरिटी इंटरफियर नहीं कर सकती। मतलब हम चाइना नहीं है। चाइना में जो सरकार है वो वहाँ के लोगों के साथ कुछ भी कर सकती है, किसी भी तरीके का लॉ ला सकती है, वहाँ के लोग ज्यादा कुछ नहीं कह सकते हैं। अभी के समय पे जब इंडिया चाइना का स्टैंड ऑफ चल रहा है दोस्तों, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल देता हूँ आपको। इंडिया चाइना का स्टैंड ऑफ हुआ तो उस स्टैंड ऑफ में इंडियन गवर्नमेंट क्या कर रही है, इस बात पे सवाल पूछ सकते हैं हमारी भारत सरकार से लोग। तो ये है आपके FUNDAMENTAL RIGHT, आप पूछ सकते हो भाई कि क्या हो रहा है। लेकिन अगर आप बात करें दोस्तों चाइना में, तो चाइना के जो लोग हैं वो वहाँ की सरकार से ये नहीं पूछ सकते कि भाई बॉर्डर पे ये जो आप कर रहे हो ये क्यों कर रहे हो, क्यों इंडिया पे अटैक कर रहे हो, इस तरीके की चीजें वहाँ के लोग नहीं पूछ सकते। इनफैक्ट वहाँ के लोगों के ऊपर अगर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाए मूवमेंट की, वो उनको भी कुछ नहीं बोल सकते। आपको पता है अगर आप शंघाई शहर में जाओगे, मेरा एक दोस्त गया था वो बता रहा था, एग्जैक्ट जगह तो मैं भूल गया, शंघाई शहर में उसने एक एरिया बताया, उस पर्टिकुलर एरिया में नॉर्मल लोगों की जो एंट्री है वो रिस्ट्रिक्टेड है। और ऐसा नहीं है कि वो पर्टिकुलर एरिया कोई प्रेसिडेंशियल पैलेस है या कोई ऐसी जगह है, वो वो जो इलाका है वो आप कह सकते हैं कि जो अमीर लोग हैं उनके लिए रिजर्व करके रखा गया और कोई भी नॉर्मल चाइनीज उस इलाके के अंदर घुस नहीं सकता है। इस तरीके के डिस्क्रिमिनेटरी लॉज आपके चाइना में एग्जिस्ट करते हैं। फॉर्चुनेटली इंडिया में ऐसे कोई भी डिस्क्रिमिनेटरी लॉ एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो ऐसे लॉज इंडिया में हमारे FUNDAMENTAL RIGHTS को वायलेट कर देंगे। यानी कि हमारे देश में जो लोग भी राज कर रहे हैं, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्या है मैं आपको बता चुका हूँ।
उसके तहत कोई भी आर्बिट्रेरी एक्शन ना ही हमारे एग्जीक्यूटिव ले सकते हैं, ना ही लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर जो लोग इलेक्ट होके आए हैं और जिन लोगों ने सरकार बनाई है उनको आप एग्जीक्यूटिव समझ लीजिए, सिंपल भाषा में। ये ऐसा कोई भी स्टेप नहीं ले सकते जो देश के लोगों के राइट्स के अगेंस्ट जाए। यानी कि हमारी जो गवर्नमेंट है, this is a government of law, नियम कानून पे चलने वाली गवर्नमेंट है, this is not a government of men. कुछ आदमी मिलके अपना राज चलाने लगे, ये नहीं हो सकता इंडिया में। जो नियम कानून है उसके हिसाब से ही राज चलेंगे। तो हमारे Fundamental Rights को हमारे संविधान ने गारंटी किया है, प्रोटेक्ट किया है। फंडामेंटल क्यों है ये? फंडामेंटल ये है कि इनके बिना लोगों का ऑल राउंड डेवलपमेंट नहीं हो सकता। और इस ऑल राउंड डेवलपमेंट में इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट भी आता है, आपका दिमाग का डेवलपमेंट, मॉरल और एथिकल डेवलपमेंट भी आता है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी आता है, मटेरियल डेवलपमेंट भी आता है। यानी कि आप आगे बढ़ सको ये भी है, इंटेलेक्चुअली आप बढ़ सको, मॉरली आप काम कर सको ये भी है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट तो रिलीजन और कल्चर और लैंग्वेज से रिलेटेड भी सेफगार्ड्स दिए गए हमारे Fundamental Rights में। अगर बात किया जाए Fundamental Rights के क्लासेस, ये टाइप्स बहुत याद रखिएगा, ये टाइप्स भी यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ दिए जाते हैं। राइट टू इक्वालिटी 14 से 18 में, राइट टू फ्रीडम 19 से 22 में, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन 23 से 24 में, right to freedom of religion 25 से 28 में, कल्चरल एंड एजुकेशन राइट 2930 में, राइट टू प्रॉपर्टी, हालांकि अब इस राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया, पहले Article 31 में था, फिर आया forty fourth constitutional amendment act of 1978 और इस राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया। तो क्या ये हमारे संविधान में हट गया? नहीं दोस्तों, हमारे संविधान में पार्ट 12 ऑफ द Indian Constitution में Article 300 ए के अंदर ये राइट टू प्रॉपर्टी आपको मिलेगा। मैं यहां पे जो लिख रहा हूं दोस्तों, हो सकता है ये आपको लेजिबल ना हो, हो सकता है क्या है लेजिबल नहीं होगा, लेकिन इसका ऑब्जेक्टिव एक ये होता है कि मेरे पढ़ाने के साथ साथ आप किताब भी सामने खोल के रखें, तभी वो ऑब्जेक्टिव पूरा होगा। मेरा ऑब्जेक्टिव आपको शॉर्ट नोट बना के बेवकूफ बनाना नहीं है। बहुत वीडियोस हैं शॉर्ट नोट बता के उल्लू बना रहे हैं, बेवकूफ बना रहे हैं। किताब की एक एक लाइन समझिए, पॉलिटी कंप्लीट हो जाएगी, किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं तो कितने भी बड़े इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ लो, एक चवन्नी कुछ जानने को ना मिलेगा। ठीक है, फिर सातवां है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये आता है Article 32 ऑफ द Indian Constitution. इसी के पैरेलल आप देखोगे इस राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज में रिट ज्यूरिसडिक्शन भी आता है सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का रिट ज्यूरिसडिक्शन है Article 226 में। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग आते हैं हमारे संविधान में जो Fundamental Rights हैं इनके Features क्या क्या है, इसको देखते हैं दोस्तों।
तो पहला फीचर फंडामेंटल राइट का क्या है कि देखिए जितने भी तरीके के फंडामेंटल राइट्स हैं, कुछ फंडामेंटल राइट्स केवल सिटीजन्स को अवेलेबल है और कुछ फंडामेंटल राइट्स ऐसे हैं जो सिटीजन्स को भी अवेलेबल है, फिर उन फॉरेनर्स को भी अवेलेबल है जो कि बाहर के देश से हमारे देश में इस समय पे एग्जिस्ट करते हैं, और लीगल कॉर्पोरेशंस को भी अवेलेबल है। तो जो कंपनीज हैं, जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स हैं जो इंडिया में काम कर रहे हैं, उनको भी अवेलेबल होते हैं। तो कुछ फंडामेंटल राइट्स सिटीजन के पास, कुछ फंडामेंटल राइट्स सिटीजन, फॉरेनर्स और कंपनीज तीनों के पास। इनफैक्ट दोस्तों, आपको मैंने एलियन के बारे में बताया था और आपको मैंने बताया था फ्रेंडली एलियन और एनिमी एलियन। अगर अभी आप ये नहीं समझ पा रहे हैं कि ये फ्रेंडली एलियन और एनिमी एलियन क्या है, तो इसका मतलब इससे पहले कि मेरी लक्ष्मीकांत की वीडियोस को आपने देखा नहीं ठीक से। अब अगर यहां पे मैं आपको एक एनिमी एलियन का एग्जाम्पल दूं तो आप कह सकते हो अजमल कसाब। अजमल कसाब समुंदर के रास्ते इंडिया में आया, इंडिया के लोगों पे गोलियां बरसाई मुंबई में, जाने कितने लोगों को उसने मार दिया, बहुत सारे लोग मर गए। अजमल कसाब को पुलिस ने पकड़ा, लेकिन तब भी प्रॉपर प्रोसीडिंग्स चली दोस्तों। अजमल कसाब के अगेंस्ट हमारी जुडिशरी में प्रोसीडिंग्स चली, उसके फेवर में एक लॉयर के आने की बात कही गई, एक लॉयर ने अजमल कसाब को डिफेंड भी किया। डिफेंड करने के लिए कुछ था नहीं, पूरे कैमरा में रिकॉर्डेड था कि उसने कितना लोगों को मारा। उसके बाद भी प्रॉपर प्रोसीडिंग्स हुई, लीगल प्रोसीडिंग्स हुई और फिर अजमल कसाब को फांसी पे चढ़ाया गया। यानी कि भले ही वो एक एनिमी एलियन था, लेकिन उसके पास एक फंडामेंटल राइट्स थे और उस फंडामेंटल राइट्स के चलते उसको प्रॉपर लीगल तरीके से कोर्ट में उसकी बातों को सुना गया और फिर सजा सुनाई गई, फिर फांसी में चढ़ाया गया, जिसके चलते पूरी दुनिया में और खासकर पाकिस्तान और आसपास के देशों में इंडिया का मजाक भी बहुत उड़ा कि देखो ऐसे आदमी पे ये लोग लीगल प्रोसीडिंग चला रहे हैं, बट ये इंडिया का लॉ है, ठीक है। हालांकि इस लॉ के चलते हम लोग जो लॉस को अबाइड करते हैं, मल्टीलेटरलिज्म से अबाइड करते हैं, उसके चलते हमें नुकसान भी काफी होता है। आप देखिए चाइना बॉर्डर पे क्या होता है, सारे बॉर्डर एग्रीमेंट्स को चाइना ने तोड़ दिया। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि इंडिया इन सारे लॉज को मानता है। दोस्तों सोचिए, जो फंडामेंटल राइट्स लिखे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, अगर हमारी सरकार इनको मानना ही बंद कर दे, क्या आपके पास कोई राइट बचेगा? नहीं बचेगा। चलिए आगे चलते हैं। अगली चीज फंडामेंटल राइट के FEATURES में देखिए, देखिए फंडामेंटल राइट्स दोस्तों एब्सोल्यूट नहीं है, क्वालिफाइड है। ये एब्सोल्यूट नहीं है, क्वालिफाइड है, मतलब, मतलब कि आप ब्लाइंडली इन फंडामेंटल राइट्स को क्लेम नहीं कर सकते हो। इन फंडामेंटल राइट्स पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है। फॉर एग्जाम्पल, किसी ट्राइबल एरिया में मेरा मान लीजिए दिमाग घूम गया, मैं किसी ट्राइबल एरिया में गया, मान लीजिए मेरे पास बहुत पैसा है और मैं पैसे के नशे में चूर हूं, एक सेकंड के लिए मान लेता हूं मैं, मेरे पास अकाउंट में सात आठ हजार करोड़ रुपए पड़े हैं, मैं किसी ट्राइबल एरिया में घुसा और उस ट्राइबल एरिया में घुस के मैंने बोला कि भाई इतनी बड़ी जमीन मुझे लेनी है और स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी ऑफिशियल हैं सबको मैंने खरीद लिया। एक हाइपोथेटिकल सिनारियो आपको बता रहा हूं।
ठीक है, और वहाँ पे मैंने बोला ये जमीन मेरी है, यहाँ से ये जो ट्राइबल लोग हैं इनको निकाल के बाहर फेंको, यहाँ मैं अपना महल बनाऊँगा, क्योंकि मेरे पास पैसा बहुत है और स्टेट गवर्नमेंट के जो मेन ऑफिसर्स हैं उनको मैंने खरीद लिया है। लेकिन वो जो ट्राइबल लोग हैं जिनको मैंने निकाल के बाहर फेंक दिया, वो सुप्रीम कोर्ट में जाके अपना केस फाइल करके मेरे खिलाफ डिसीजन लेके मुझे बाहर फेंक सकते हैं। क्योंकि भले ही मुझे ये FUNDAMENTAL RIGHTS है कि मैं इंडिया के किसी भी जगह पे जाके सेटल हो सकता हूँ, बट वो फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, यानी कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए गए हैं। ट्राइबल एरियाज में मेरे वो फंडामेंटल राइट्स एप्लीकेबल नहीं होते हैं। कल की देश में, कल के टाइम में मान लीजिए दोस्तों कि अब अंडमान एंड निकोबार आइलैंड से, अब अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के लोग, मैं आपको एक बस एक लिटरल एग्जांपल दे रहा हूँ, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के लोगों का दिमाग घूम गया, उन्होंने बोला भाई हम इंडिया की तरफ नहीं है, हम तो चाइना में मिल रहे हैं। ऐसा होगा नहीं, वैसे पॉसिबल नहीं है, बट मान लीजिए एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो बोलता हूँ, ऐसा हो गया, ठीक है। तो उस केस में भारत सरकार बोलेगी क्या बवाल चल रहा है भाई, ठीक है ना। वहाँ पे Andaman and Nicobar islands India के हाथ से ना निकल जाए, उस केस में जो हमारी सरकार है वो लोगों के फंडामेंटल राइट्स को बंद कर सकती है, मार्शल लॉ इंपोज कर सकती है। वो मार्शल लॉ पे अभी मैं थोड़ी देर में आऊँगा। तो मैंने वही बताया कि जो आपके पास फंडामेंटल राइट्स हैं, those fundamental rights are subject to regional restrictions. वो रीजनल रिस्ट्रिक्शन, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस, वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हो सकते हैं पब्लिक इंटरेस्ट, वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हो सकते हैं unity and integrity of India. और ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं, इनको डिसाइड करने की कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है हमारी कोर्ट्स, हमारी जुडिशरी, ठीक है। यानी कि इंडिविजुअल लिबर्टी और सोशल कंट्रोल, सोशल कंट्रोल में हमारा लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट आ गया, unity and integrity of India आ गया, इसके बीच में एक बैलेंस होना चाहिए। मतलब सिर्फ फंडामेंटल राइट को सैक्रोसेंट मांग के आप बाकी सेक्शन को परेशान नहीं कर सकते। ओके, फिर देखिए फंडामेंटल राइट्स की दोस्तों एक बहुत खास बात होती है कि ये फंडामेंटल राइट्स रोकते हैं किसको, arbitrary action of the state. ये तीसरा पॉइंट है features of fundamental rights, Laxmikanth में जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उसका तीसरा पॉइंट है ये, ठीक है। तो भाई arbitrary action of the state नहीं हो सकता, और arbitrary action of the state के साथ arbitrary action of the private individuals भी नहीं हो सकता। अभी थोड़ी देर पहले बताया ना कि मेरे पास बहुत पैसा हो और मैं किसी ट्राइबल इलाके में जाके जमीन खरीदने लगूं, वो भी अलाउड नहीं है, क्योंकि मैं तो एक प्राइवेट इंडिविजुअल हूँ, मैं सरकार तो हूँ नहीं, बट मैं अपने पैसे के दम पे ऐसा ना करूँ, ये चीजें भी रोकेगा फंडामेंटल राइट।
ठीक है, तो arbitrary action of the state के अगेंस्ट भी बचाएंगे आपको और arbitrary action of the private individuals के अगेंस्ट भी बचाएंगे FUNDAMENTAL RIGHTS आपको। फिर चौथे पॉइंट पर आ जाते हैं, जो फोर्थ वाला पॉइंट आपके लक्ष्मीकांत में लिखा हुआ है, ये क्या बोलता है? देखिए FUNDAMENTAL RIGHTS हैं, कुछ निगेटिव FUNDAMENTAL RIGHTS हैं और कुछ पॉजिटिव FUNDAMENTAL RIGHTS हैं। ये जो निगेटिव FUNDAMENTAL RIGHTS हैं ये लोगों के लिए पॉजिटिव है, क्योंकि ये निगेटिव FUNDAMENTAL RIGHTS सरकार के एग्जीक्यूटिव के कामों पे एक लगाम कसते हैं, एक रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं। मतलब कि ये जो निगेटिव FUNDAMENTAL RIGHTS हैं, ये निगेटिव किसके लिए हैं? सरकार के लिए निगेटिव है। ये निगेटिव FUNDAMENTAL RIGHTS सरकार को बताते हैं कि भैया आप ये नहीं कर सकते, ठीक है ना। आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 पढ़िए, ठीक है, वो सब आगे आपको बताऊंगा, अभी आप समझ लीजिए। और पॉजिटिव FUNDAMENTAL RIGHTS क्या है? पॉजिटिव FUNDAMENTAL RIGHTS है कि लोगों को, जो हमारे देश के नागरिक हैं, उन नागरिकों को स्पेशल कुछ प्रिविलेजेस दिए जाते हैं। अब ये positive fundamental right, negative fundamental right, जब FUNDAMENTAL RIGHTS को हम इंडिविजुअली तोड़ के देखेंगे सब समझ में आ जाएगा। तो नेगेटिव फंडामेंटल राइट ने क्या किया? सरकार के अनरीजनेबल एक्शंस को सीधे सीधे रोक दिया, और पॉजिटिव FUNDAMENTAL RIGHTS ने लोगों को कुछ पॉजिटिव चीजें दी, प्रिविलेजेस दिए। ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा, पांचवा पॉइंट, FUNDAMENTAL RIGHTS देखिए जस्टिसिएबल है। जस्टिसिएबल का मतलब कि अगर आपके फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहे हैं तो आप कोर्ट में जाइए और कोर्ट से जाके बोलिए कि भैया हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं, हमको बचाइए। और यहीं पे छठा पॉइंट आता है कि भैया आप सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो। मतलब यह है कि fundamental rights are defended and guaranteed by the Supreme Court of India. बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जिन प्रॉब्लम्स में पहले आपको हाई कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, आप सीधे फंडामेंटल राइट्स को सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं जा सकते। पर आर्टिकल 32 ये बोलता है कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो सकते हैं, हो रहे हैं, तो आप सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास भी जा सकते हैं। हाई कोर्ट के थ्रू जाने वाला ऑप्शन यहां पे हटा दिया गया, सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास जाके मदद मांगिए। प्लस ये बोला गया है कि फंडामेंटल राइट्स ना ही सैक्रोसैंक्ट है और ना ही परमानेंट है, ये सेवेंथ पॉइंट में दिया गया। यानी कि इन फंडामेंटल राइट्स को पार्लियामेंट बदल सकता है, लेकिन इन फंडामेंटल राइट्स को पार्लियामेंट को अगर बदलना है, खत्म करना है, चेंज करना है, तो पार्लियामेंट ये कर सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। ठीक है, और फंडामेंटल राइट्स को अगर आप बदलेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से बदलेंगे। अब देखिए यहां पे पहले की वीडियोस देखिए तो चीजें आपको समझ में आएंगी। मैंने आपको बताया था ना कि अगर स्टेट की बाउंड्री को बदलना हो, स्टेट के नाम को बदलना हो, स्टेट के दो भागों में तोड़ना हो, तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की जरूरत नहीं है। एक नॉर्मल लॉ के थ्रू, एक नॉर्मल लॉ को पास करा के, कॉन्स्टिट्यूशन एक नॉर्मल एक्ट को पास करा के, आप पार्लियामेंट में पास करा के सिंपल मेजोरिटी के साथ आप चीजों को कर सकते हो। ठीक है, part one of the Indian constitution मैंने आपको बताया था। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में चाहिए होती है स्पेशल मेजोरिटी। आर्टिकल 368 ऑफ द Indian constitution के अंदर अब मैंने आपको पहले भी चीजें बताई, आगे भी बताऊंगा। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू आप FUNDAMENTAL RIGHTS को बदल सकते हो। ये constitutional amendment act special majority के थ्रू पास होगा। कैसे पास होगा, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपको FUNDAMENTAL RIGHTS को बदलना है तो आप FUNDAMENTAL RIGHTS को बदलिए, बट वो बदलना basic structure of the Indian constitution को वायलेट नहीं कर सकता। और ये बेसिक स्ट्रक्चर का जो प्रिंसिपल है ये हमारी सुप्रीम कोर्ट ने दिया था 1973 में केशवानंद भारती केस के थ्रू। तो आप भले ही FUNDAMENTAL RIGHTS को कर्टेल कर सकते हैं, बदल सकते हैं, बट वो FUNDAMENTAL RIGHTS आप इतना नहीं बदल सकते कि आप हमारे संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को बदल दें। 1973 में ये बात कही गई। ठीक है, अब आप ये बोलोगे कि भाई basic structure of the Indian constitution क्या है, तो basic structure of the Indian constitution 1973 के बाद से सुप्रीम कोर्ट के वेरियस जजमेंट्स में आता रहा है। तो 1973, फिर 1980 में मिनर्वा मिल्स केस, आगे बहुत से ऐसे केसेस आए दोस्तों जिसमें सुप्रीम कोर्ट ये बताती रही है कि भाई ये चीज बेसिक स्ट्रक्चर में है, ये चीज बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं है। तो basic structure of the Indian constitution में क्या-क्या आता है ये भी आगे आपको पता चलेगा। ये अपने आप में बहुत बड़ी चीजें हैं दोस्तों, इनको बहुत ज्यादा कहते हैं ना एक्सपैंडेड तरीके से पढ़ना पड़ेगा अगर आपको इन सब चीजों को समझना है तो। तो आपको यहाँ पे एक चीज समझ में आई, basic structure of the Indian constitution की बताने की ताकत जुडिशरी के पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट ने हमने वेरियस डिसीजंस में ये बताया भी है, क्या-क्या बताया है आगे आएगा। ठीक है, फिर आठवां पॉइंट देख लेते हैं। आठवां पॉइंट बोलता है कि अगर नेशनल इमरजेंसी लग जाती है अंडर आर्टिकल 352 ऑफ द Indian constitution, तो उस नेशनल इमरजेंसी के दौरान फंडामेंटल राइट सस्पेंड हो सकते हैं। ठीक है, लेकिन आर्टिकल 20 के अंदर और आर्टिकल 21 के अंदर, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 किसके पार्ट है, यहां देखिए ये राइट टू फ्रीडम के पार्ट है। तो राइट टू 15 में आर्टिकल, राइट टू फ्रीडम में आर्टिकल 1922 में जो आर्टिकल 20 और 21 है ये नेशनल इमरजेंसी के दौरान भी सस्पेंड नहीं होंगे। मतलब पर्सनल फ्रीडम को गारंटी करने के लिए और स्टेट का नेचर एक लिमिट से ज्यादा एक्सप्लॉइटेटिव ना हो जाए, इसलिए आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को आप कभी भी सस्पेंड नहीं कर सकते। ये हमारे संविधान में साफ-साफ लिखा हुआ है।
अच्छा, एक और बात, आर्टिकल 19 भी राइट टू फ्रीडम का पार्ट है। आर्टिकल 19 के अंदर जो छह राइट्स गारंटी किए गए हैं उनको सस्पेंड किया जा सकता है एक इमरजेंसी के दौरान, लेकिन आर्टिकल 19 के अंदर के छह राइट्स को एक नेशनल इमरजेंसी के दौरान तभी सस्पेंड किया जा सकता है जब वो इमरजेंसी वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन की वजह से हुई हो, यानी एक्सटर्नल इमरजेंसी हो, ना कि इंटरनल इमरजेंसी हो, आर्म्ड रेबेलियन की वजह से हुई हो। यानी कि मान लीजिए कल के डेट में अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में या फिर देश के किसी भी हिस्से में, पंजाब में, गुजरात में, हैदराबाद में, केरला में एक रिवॉल्ट सा छिड़ जाता है, एक आर्म्ड रेबेलियन छिड़ जाता है, और उस आर्म्ड रेबेलियन में उस स्टेट के लोग ये बोलते हैं हमें इंडिया में नहीं रहना, हम जा रहे हैं यहां से। तो उस केस में आप आर्टिकल 19 को पूरे देश में एब्रोगेट नहीं कर सकते। आर्टिकल 19 को पूरे देश में आप एब्रोगेट नहीं कर सकते। लेकिन मान लीजिए कल को चाइना से वॉर हो जाता है हमारा, ठीक है, कि लद्दाख में स्टैंड ऑफ चल रहा है और चाइना से इंडिया का वॉर एक फुल फ्लेज्ड स्केल पे अगर शुरू हो जाता है तो उस केस में आर्टिकल 19 को पूरी तरीके से सस्पेंड कर दिया जाएगा। पर उस केस में भी आर्टिकल 20 और 21 को किसी भी हाल में सस्पेंड नहीं किया जाएगा, यानी एक्सटर्नल एग्रेशन में भी आर्टिकल 20 और 21 सस्पेंड नहीं होंगे। तो भैया एक नेशनल इमरजेंसी के दौरान कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड होंगे, कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएंगे, कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स को एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू सस्पेंड किया जाएगा, ये सारी चीजें हम लोग चैप्टर 16 में देखेंगे। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। फिर एक चीज आती है article 31 A of the Indian constitution, article 31 B of the Indian constitution, article 31 C of the Indian constitution. ये आर्टिकल 31 A, 31 B, 31 C fundamental rights के ऑपरेशन को थोड़ा बहुत रोकते हैं, थोड़ा बहुत लिमिट करते हैं। इनके चक्कर में हिस्टोरिकली काफी बवाल भी हुआ है। इसको मैं अलग से समझाऊंगा, ये यहां नहीं समझाया जा सकता। वैसे तो मैंने आर्टिकल 31 ए, 31 बी और 31 सी पे एक वीडियो भी बनाई है, 27,000 लोग लगभग उस वीडियो को देख चुके हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, वो वीडियो थोड़ी पुरानी है, माइक वाइक उसमें थोड़ा अच्छा नहीं है, ठीक है, पढ़ाने का तरीका थोड़ा पुराना है। चीजों को समझने के पर्सपेक्टिव से आप जाके उस वीडियो को देख सकते हो, सर्च मार दीजिए यूट्यूब पे आर्टिकल 31 ए, 31 बी, 31 सी मेरे नाम के साथ, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। नहीं तो अभी तो मैं फंडामेंटल राइट शुरू कर ही रहा हूं, कुछ दिन बाद मैं आपको पढ़ा ही दूंगा। अगर अभी आप जानने में इच्छुक है तो उस वीडियो को जाके भी देख सकते हैं। फिर भाई एक और इंपॉर्टेंट चीज आती है कि फंडामेंटल राइट्स का एप्लीकेशन पैरामिलिट्री फोर्सेस के लोगों को, आर्म्ड फोर्सेस के लोगों को, पुलिस फोर्सेस के लोगों को, इंटेलिजेंस एजेंसीज को, एनालॉगस सर्विसेज को नहीं लगेंगे। मतलब Article 33 of the Indian Constitution के चलते पार्लियामेंट इन फोर्सेस की, आर्म्ड फोर्सेस की, पैरामिलिट्री फोर्सेस जैसे कि आसाम राइफल्स हो गई, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स हो गई, ठीक है ना, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हो गई, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस हो गई, इन सब के FUNDAMENTAL RIGHTS को रोका जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है पार्लियामेंट के द्वारा। किसमें लिखा है? Article 33 में लिखा है। देखिए जरूरी भी है दोस्तों। अब मान लीजिए इंटेलिजेंस एजेंसी का कोई एक पर्सन रॉ कल को आके कोई बड़ी चीज, कोई एक बड़ा सीक्रेट रिवील कर देता है और फिर वो बोलेगा कि भैया मैं, मेरा right to freedom of expression, ये तो मेरा right to freedom of expression है, तो मैंने अपने right to freedom of expression के थ्रू ये सेंसिटिव चीज बता भी दी लोगों को, तो क्या हो गया? नहीं, ये नहीं बता सकते आप। आप इंटेलिजेंस एजेंसी के पार्ट हैं, आपके पास एक सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, तो उस केस में आपके FUNDAMENTAL RIGHTS नहीं यहाँ पे लागू होंगे। उसी तरीके से एक आर्म्ड फोर्सेस, हमारे सेना के जवान तैनात है, बहुत वीर हैं, तो उसमें से कोई ये जवान ये नहीं बोल सकता कि मैं भाई लड़ूँगा नहीं वॉर में। अगर वो वहाँ पे तैनात है तो उसको लड़ना पड़ेगा। हालाँकि वो लड़ते हैं दोस्तों, बस मैं आपको एक समझाने के पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ। Article 33 में ये सब चीजें बताई गई। मतलब Article 33 में पार्लियामेंट आर्म्ड फोर्सेस के मेंबर्स का, रिजर्व फोर्सेस के मेंबर्स का, इंटेलिजेंस एजेंसीज, एनालॉगस सर्विसेज, इनके जो भी मेंबर हैं इनके FUNDAMENTAL RIGHTS को एब्रोगेट कर सकता है, रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, रोक सकता है। तो उनकी छुट्टियाँ कैंसिल हो सकती हैं और ऐसी बहुत सी और चीजें हो सकती हैं। ये समझ में आ गया आपको। फिर हम लोग 11वें पॉइंट पे आते हैं। 11वां पॉइंट क्या बोलता है दोस्तों? 11वां पॉइंट ये बोलता है Article 34। Article 34 में क्या बोला? मार्शियल लॉ को इंपोज किया जा सकता है। अब भैया ये मार्शियल लॉ क्या है? मार्शियल लॉ Article 34 के अंदर बोला गया। इसको मैं आपको एक सिंपल तरीके से समझाता हूँ दोस्तों। मार्शियल लॉ है क्या? Martial law is actually military rule और military rule under abnormal circumstances. मैं फिर वही अंडमान और निकोबार का एक न्यूट्रल तरीके से एग्जांपल लेना चाहूँगा। मान लीजिए कल की डेट में अंडमान और निकोबार के लोग बोलते हैं हमें इंडिया में रहना ही नहीं है, हम अलग हैं, हम चाइना से मिल रहे हैं, तो उस केस में जो इंडियन गवर्नमेंट है वो मार्शियल लॉ इंपोज कर सकती है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में, और मार्शियल लॉ में मिलिट्री को पूरी ताकत दे दी जाएगी, फिर मिलिट्री जो चाहे करे। फिर उस केस में अगर कोई मिलिट्री का पर्सन किसी आदमी को गोली मार के मार भी देता है ना, तो उस मिलिट्री पर्सन को कुछ किया नहीं जाएगा। तो एबनॉर्मल और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस में इस मार्शियल लॉ को अप्लाई किया जाएगा। इंडिपेंडेंस से लेके आज तक इंडिया के किसी भी हिस्से में मार्शियल लॉ नहीं लगाया गया, जबकि आप देखोगे पाकिस्तान में कई बार मार्शियल लॉ लग चुका है इंडिपेंडेंस के बाद से, पर इंडिया में आज तक मार्शियल लॉ कभी भी नहीं। मतलब नेशनल इमरजेंसी से भी एक लिमिट आगे चला जाता है आपका मार्शियल लॉ, कोई रोक टोक नहीं मार्शियल लॉ में।
तो जब तक कोई एक लैंड का हिस्सा इंडिया से बाहर ही ना निकल जाए तब तक मार्शल लॉ इंडिया में लगाया जाए, इस बात के चांसेस बहुत कम है। ठीक है, नेशनल इमरजेंसी अलग चीज है, martial law under article 34 अलग चीज है। मार्शल लॉ मतलब military rule, complete military rule, और कंप्लीट मिलिट्री रूल कितना खतरनाक होता है ये तो आप पाकिस्तान के एग्जाम्पल से देख ही चुके हैं। आगे चलते हैं, जो बारहवां पॉइंट है उस बारहवां पॉइंट को समझते हैं। ट्वेल्थ पॉइंट क्या बोलता है? Most of them are directly enforceable, while a few of them can be enforced on the basis of a law made for giving effect to them. यानी कि जो भी FUNDAMENTAL RIGHTS हैं, कई सारे FUNDAMENTAL RIGHTS अपने आप एप्लीकेबल हो जाते हैं और कई सारे FUNDAMENTAL RIGHTS को अप्लाई करने के लिए पार्लियामेंट को या फिर स्टेट लेजिस्लेचर को लॉ बनाने पड़ेंगे। अब क्या स्टेट लेजिस्लेटर यहाँ पे लॉ बना सकता है? नहीं बना सकता दोस्तों। स्टेट लेजिस्लेचर FUNDAMENTAL RIGHTS को इंपोज करने के लिए कोई भी लॉ नहीं बना सकता। क्यों नहीं बना सकता? क्योंकि स्टेट लेजिस्लेचर जो लॉ बनाएगा वो केवल स्टेट में लगेगा। यानी कि अगर FUNDAMENTAL RIGHTS के हिसाब से कोई लॉ बनाना है तो वो केवल पार्लियामेंट बनाएगी, क्योंकि पार्लियामेंट जो लॉ बनाएगी वो पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होगा और स्टेट लेजिस्लेचर जो लॉ बनाएगी वो केवल स्टेट में एप्लीकेबल होगा। तो भले ही स्टेट लेजिस्लेचर एक अच्छा लॉ बनाए, लेकिन उससे फिर डिस्क्रिमिनेशन आ जाएगा, डिफरेंसेस आ जाएँगे, एक स्टेट में कुछ अलग ही हो रहा होगा, दूसरे स्टेट में कुछ अलग ही हो रहा होगा। इसीलिए जरूरी है कि FUNDAMENTAL RIGHTS को अप्लाई करने के लिए केवल पार्लियामेंट लॉ बनाए, ताकि पूरे देश में यूनिफॉर्म एप्लीकेशन हो हमारे FUNDAMENTAL RIGHTS का। ठीक है, ये आर्टिकल 35 में लिखा हुआ है। अब यहाँ पे कुछ चीजों को और देखते हैं। यहाँ पे बात करनी है DEFINITION OF STATE। FUNDAMENTAL RIGHTS में ये जो DEFINITION OF STATE कहां दे रखी है, ये डेफिनेशन दे रखी है आपकी आर्टिकल 12 के अंदर। Article 12 of the Indian Constitution state के बारे में बताता है और article 12 of the Indian Constitution state के बारे में बताता है as far as part 3 of the Indian Constitution is concerned. यानी पार्ट 3 में जहां जहां भी स्टेट का नाम लिया गया है वो स्टेट आपका आर्टिकल 12 में बताया गया है। वो स्टेट है क्या, ये देखते हैं। इस स्टेट की जो डेफिनेशंस है ना दोस्तों, बहुत वाइड स्प्रेड है और इस स्टेट की डेफिनेशंस अभी भी इवॉल्व हो रही हैं। कल की डेट में सुप्रीम कोर्ट इस आर्टिकल 12 के अंदर जो स्टेट की डेफिनेशन है इसको और एक्सपेंड कर सकती है और ब्रॉड कर सकती है। वो डिपेंड करता है हमारी जुडिशरी पे। तो देखते हैं स्टेट में क्या आता है। तो स्टेट में भैया हमारी पार्लियामेंट तो आती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आती है, हमारे लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स, तो लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स में हमारा राज्यसभा हो गया, लोकसभा हो गया, हमारे executive organs cabinet, council of ministers, ये सब आ गए, president office, vice president office, ये सब स्टेट के अंदर में आ जाएँगे। फिर स्टेट की लेजिस्लेचर, विधानसभा, विधान परिषद, स्टेट की गवर्नमेंट, फिर स्टेट के भी लेजिस्लेटिव ऑर्गन और एग्जीक्यूटिव ऑर्गन। अभी तक मेरे ख्याल से अब तक आप लेजिस्लेटिव ऑर्गन और एग्जीक्यूटिव ऑर्गन के बीच को फर्क समझ ही गए होंगे। फिर से बता देता हूं, लेजिस्लेटिव ऑर्गन मतलब वो लोग जिनको लोगों ने इलेक्ट करके बैठाया है। तो भाई लोकसभा राज्यसभा में, अब भले ही राज्यसभा में जो लोग बैठे हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड हैं, बट इलेक्टेड तो है ना। तो लोकसभा राज्यसभा, उसी तरीके से विधानसभा विधान परिषद स्टेट में, ये लेजिस्लेचर हो गए। इन लेजिस्लेचर में कुछ मिनिस्टर चुने जाते हैं। तो भैया स्टेट में आपका चीफ मिनिस्टर होगा, उसकी काउंसिल होगी, सेंटर में आपका प्राइम मिनिस्टर होगा, उसकी काउंसिल होगी, ये हो जाएगा एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव में स्टेट में गवर्नर भी आता है, सेंटर पे आपका प्रेसिडेंट आता है। ठीक है दोस्तों, तो जितने भी एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव ऑर्गन है यूनियन गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट में, सब आते हैं आपके स्टेट के अंदर। फिर म्युनिसिपैलिटी, पंचायत, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, जितने भी आपकी जो गवर्नमेंट बॉडीज हैं वो सब आ जाएंगे आपकी स्टेट के अंदर। फिर वो अथॉरिटीज जिन पे बहुत हद तक स्टेट का कंट्रोल, जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन हो गई, oil and natural gas commission हो गया, steel authority of India limited हो गया, gas authority of India limited हो गया, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, ये सारे ऐसे कॉर्पोरेशन हैं जिसमें 50% से ज्यादा स्टेक होल्डरशिप, ओनरशिप सरकार की है। तो सरकार की है तो ये भी स्टेट के पार्ट हो गए। और सुप्रीम कोर्ट ने एक और बात बोली है दोस्तों कि कोई ऐसी प्राइवेट बॉडी या एजेंसी जो कि as an instrument of state काम कर रही है वो भी स्टेट के अंदर में आ जाएगी। कहने का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए सरकार ने किसी एक जगह पे किसी एक प्रोजेक्ट को बनाने के लिए एक प्राइवेट कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया। मान लीजिए लार्सन एंड ट्यूब्रो एक प्राइवेट कंपनी है, तो अब लार्सन एंड ट्यूब्रो अगर इंडिपेंडेंटली कोई प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर रही है तो वो स्टेट की डेफिनेशन में थोड़ी ना आएगी, क्योंकि Larsen and Toubro is a private company. But Larsen and Toubro को मान लीजिए गवर्नमेंट कोई कॉन्ट्रैक्ट देती है और उस कॉन्ट्रैक्ट के चलते लार्सन एंड ट्यूब्रो कहीं पे काम करवा रही है, कोई प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर रही है, बट कॉन्ट्रैक्ट किसने दिया है? गवर्नमेंट ने दिया है। पैसा किसने दिया है? गवर्नमेंट ने दिया है, और उस प्रोजेक्ट में पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व है, तो फिर लार्सन एंड ट्यूब्रो भी स्टेट की डेफिनेशन के अंदर आ जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस इंटरप्रिटेशन के थ्रू आर्टिकल 12 में जो स्टेट नाम के शब्द का इस्तेमाल किया, इस स्टेट के जो कॉनोटेशंस हैं, इस स्टेट की जो पहुंच है, जो डेफिनेशन है, वो बहुत बड़ी कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने। यहां पे दोस्तों मैं अपनी इस वीडियो को खत्म कर रहा हूं, ठीक है। I hope आपको इस वीडियो से कुछ सेंस जानने को मिला होगा, कुछ अच्छा जानने को मिला होगा। कमेंट सेक्शन के थ्रू अपने व्यूज जरूर बताइए और एक शेयर जरूर मार दीजिए अगर अब तक आप वीडियो को देख रहे हो। शेयर मारने में कुछ नहीं जाएगा आपका, ठीक है। Thank you for watching, have a great day.